नमस्कार। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस और इंडी अलायंस पर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया। मोदी ने कहा कि कांग्रेस और इंडी अलायंस के लोगों ने वोट के चक्कर में तुष्टिकरण की सारी हदें पार कर दी। मोदी ने इंडी अलायंस को Khan Market Gang बताया। नरेंद्र मोदी ने कहा कि Khan Market Gang न सिर्फ दलित, पिछड़ों, आदिवासियों का आरक्षण छीनकर मुसलमानों को देना चाहता है, बल्कि ये लोग देश की संपत्ति वक्फ बोर्ड को देना चाहते हैं। खेलों में धर्म के आधार पर सिलेक्शन करना चाहते हैं, बैंक लोन धर्म के आधार पर देना चाहते हैं, देश के बजट का 15% हिस्सा अपने वोट बैंक को देना चाहते हैं। नरेंद्र मोदी ने कहा, जब वो इस हकीकत को देश के सामने रखते हैं तो उन पर हिंदू मुसलमान की सियासत करने का इल्जाम लगाया जाता है, लेकिन मोदी को वोट की नहीं देश की चिंता है, इसलिए वो हकीकत बयां करते रहेंगे और इंडिया अलायंस के मंसूबों को एक्सपोज करते रहेंगे। मोदी ने आज दिल्ली की रैली में सिख विरोधी दंगों की भी बात की, कांग्रेस और केजरीवाल के करप्शन का मुद्दा उठाया। दूसरी तरफ अरविंद केजरीवाल ने कहा कि मोदी जनता का ध्यान भटकाने के लिए कितनी भी कोशिश कर लें, लेकिन 4 जून को इंडिया अलायंस की सरकार ही बनेगी। हालांकि दिल्ली में आज कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को भी कैंपेन करना था, सारी तैयारियां हो चुकी थी, कार्यकर्ता जुट गए थे, लेकिन खड़गे नहीं पहुंचे। क्योंकि छठे फेज में उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, हरियाणा, पंजाब, झारखंड के साथ दिल्ली में वोटिंग होनी है, इसलिए इन राज्यों में सियासी पारा काफी गर्म है। आज बंगाल में हाई कोर्ट ने 2010 के बाद जारी किए गए पिछड़े वर्ग के सर्टिफिकेट रद्द कर दिए, क्योंकि ममता सरकार ने पिछड़ी जातियों में 118 मुस्लिम जातियों को शामिल कर दिया था। ममता बनर्जी ने कोर्ट के इस फैसले को मानने से इनकार कर दिया। इस फैसले से बंगाल की सियासत पर क्या असर पड़ेगा? अखिलेश यादव की रैलियों में आजकल भगदड़ क्यों मचती है और मोदी ने इसकी क्या वजह बताई, इन सब की बात करेंगे Aaj Ki Baat में। लेकिन सबसे पहले दिल्ली की बात करते हैं। दिल्ली में लोकसभा की सिर्फ 7 सीटें हैं, लेकिन यहां पर सियासी संग्राम जबरदस्त है। दिल्ली में 25 मई को वोटिंग होनी है, कल कैंपेन खत्म हो जाएगा, इसलिए आज दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दूसरी रैली हुई। आज की रैली में नरेंद्र मोदी एक अलग रंग में दिखाई दिए। उन्होंने कांग्रेस के जमाने में क्या-क्या हुआ, दिल्ली के लोगों ने कैसी कैसी मुसीबतें झेली और अब कांग्रेस और इंडिया अलायंस के लोग किस तरह की साजिश रच रहे हैं, इसका पूरा ब्यौरा जनता के सामने रखा।
मोदी ने कहा, जब से उन्होंने देश की जनता को यह सच बताया कि कांग्रेस मुसलमानों को धर्म के आधार पर आरक्षण देना चाहती है, तब से विरोधी दलों के नेता उनके पीछे पड़े हैं। मोदी पर हिंदू मुसलमान की राजनीति करने का इल्जाम लगा रहे हैं, लेकिन मोदी रुकेगा नहीं, डरेगा नहीं, सच्चाई को जनता के सामने खुलकर रखेगा। इसके बाद मोदी ने कहा, कांग्रेस और इंडिया अलायंस में शामिल पार्टियों में तीन चीजें कॉमन हैं। सबके सब घोर सांप्रदायिक हैं, सबके सब घोर जातिवादी हैं और सबके सब घोर परिवारवादी हैं। मोदी ने कहा कि अब देश को नेशन फर्स्ट और फैमिली फर्स्ट वालों में से किसी एक को चुनना है। नरेंद्र मोदी ने इसके बाद अपनी सरकार के काम गिनाए, कांग्रेस के 60 साल के शासन से उसे कंपेयर किया और इसके बाद यह भी बता दिया कि कांग्रेस मुसलमानों को क्या-क्या देना चाहती है।
ये लोग लगातार सरकारी जमीनें वक्फ बोर्ड को दे रहे हैं, बदले में वोट मांग रहे हैं। ये लोग देश के बजट का 15% माइनॉरिटी के लिए रिजर्व करना चाहते हैं। ये लोग बैंकों से मिलने वाले लोन वो भी धर्म के आधार पर देना चाहते हैं। ये धर्म के आधार पर सरकारी टेंडर देना चाहते हैं। ये धर्म के आधार पर स्पोर्ट्स में खिलाड़ियों की एंट्री करवाना चाहते हैं। ये वोट बैंक पॉलिटिक्स की पराकाष्ठा है। अपने वोट बैंक को खुश करने के लिए ये लोग सीएए का विरोध कर रहे हैं। अपने इसी वोट बैंक को खुश करने के लिए इन्होंने देश भर में घुसपैठियों को बसा दिया है। यही लोग हैं जो दिल्ली के बाटला हाउस एनकाउंटर पर आँसू बहाते हैं। यही लोग हैं जो तीन तलाक के खिलाफ कानून उसका विरोध करते हैं। तुष्टिकरण में एक से बढ़कर एक है और इसी के लिए इन्होंने एक साथ आकर इंडी गठबंधन बनाया है। और साथियों, अब ये Khan Market Gang के पास एक ही रास्ता बचा है। मोदी जितनी बार मुसलमान शब्द बोले उसको कह देना सांप्रदायिकता का भाषण कर रहा है। साथियों, मैं जब इनकी घोर सांप्रदायिक हरकतों को, हकीकतों के द्वारा, तथ्यों के द्वारा एक्सपोज कर रहा हूं, तो इनका पूरा इकोसिस्टम चिल्लाता है कि मोदी हिंदू मुसलमान कर रहा है। भाइयों बहनों, मुझे चिंता इस देश की है। आप आजादी के पहले के दिन देखिए, कांग्रेस पार्टी ने एक के बाद एक ऐसी ही हरकतें शुरू की थी जिसका परिणाम हुआ देश के टुकड़े हो गए, धर्म के आधार पर हो गए। मैं हिंदू मुसलमान नहीं कर रहा, ये लोग सुबह शाम रात दिन मुसलमान मुसलमान, vote bank vote bank, vote जिहाद वोट जिहाद, यही उनका खेल चलता है। जब एक क्षेत्रीय पार्टियों ने कांग्रेस का मुस्लिम वोट बैंक खा लिया, तब से कांग्रेस खुलकर और बड़े स्तर पर सांप्रदायिक साजिशें करने लगी है।
इसके बाद मोदी ने दिल्ली के लोगों को सिख विरोधी दंगों की याद दिलाई। मोदी ने कहा, एक तरफ वो लोग हैं जिन्होंने सिख भाइयों के गले में जलते टायर डालकर उन्हें जलाया, दूसरे तरफ मोदी है जिसने दंगा करने वालों को जेल भेजा, उन्हें सजा दिलवाई।
दिल्ली में जो लुटियन गैंग है, जो Khan Market Gang है, उसने इन घोर सांप्रदायिक लोगों की रक्षा करने में अपनी जिंदगी खपा दी है। उनके पापों को देश की जनता से छुपाने का पाप किया। इसी दिल्ली में गले में जलते टायर डालकर मेरे सिख भाई बहनों को जिंदा जलाया गया था। ये गुनाह किसका था? ये गुनाह किसका था? आज कांग्रेस की छतरी के नीचे खड़ा हर दल सिख दंगे का गुनहगार है। ये मोदी है जो सिख दंगे के पीड़ितों को न्याय दिला रहा है। मोदी ने आते ही एसआईटी बनाई, जो आरोपी कांग्रेस नेता खुला घूम रहे थे उनको हमें सजा दिलवाई।
कांग्रेस को आड़े हाथों लेने के बाद नरेंद्र मोदी ने अरविंद केजरीवाल की बात की। मोदी ने केजरीवाल का नाम तो नहीं लिया, लेकिन कहा कि दिल्ली में कट्टर भ्रष्टाचारियों को देख रहे हैं जो ईमानदारी के वादे करके सत्ता में आए थे, अब उनके कारनामे देखकर अदालतें भी हैरान हो गई हैं। मोदी ने कहा कि इंडी अलायंस के लोग देश के नागरिकों की संपत्ति का एक्सरे करना चाहते हैं, लेकिन अब मोदी इन लोगों की संपत्ति का एक्सरे करेगा।
यहां दिल्ली में तो हम कट्टर भ्रष्टाचारियों का खेल देख रहे हैं। इन लोगों ने दिल्ली को, दिल्ली के लोगों को लूटने का कोई मौका नहीं छोड़ा। अदालतें भी इन कट्टर भ्रष्टाचारियों की लूट देखकर हैरान है। जो लोग राजनीति बदलने आए थे, आज वो लोग दिल्ली के साथ सबसे बड़ा विश्वासघात करके बैठे हैं। जो लोग अदालत के एक निर्णय को लेकर के नाच रहे थे, कल के अदालत के निर्णय को देखो, पता चल जाएगा इनका चरित्र क्या है। साथियों, ये इंडी वाले गरीब और मध्यम वर्ग की संपत्ति का एक्सरे करना चाहते हैं। इसलिए मैं भी दिल्ली से पूरे देश को एक गारंटी दे रहा हूं, मोदी पिछले दस साल मैंने जो किया है उससे भी ज्यादा ताकत से, बिना डरे हुए, बिना थके हुए, बिना दबाव में आए, दस साल में जो किया है उससे ज्यादा, और मैं छुपाता नहीं हूं, इन भ्रष्टाचारियों की संपत्ति का एक्सरे अब मोदी करेगा। शराब घोटाले की कमाई हो या फिर नेशनल हेराल्ड घोटाला हो, भ्रष्टाचारियों से पाई पाई वसूली जाएगी। और मैं कानूनी सलाह ले रहा हूं कि ये जो पैसे हम जब्त कर रहे हैं वो किसी न किसी निर्दोष नागरिक के ही पैसे हैं। किसी ने नौकरी के लिए पैसा दिया है, किसी ने नौकरी के लिए जमीन दिया हुआ है, किसी ने नौकरी के लिए अपना घर लिखवा दिया है। ये जिसके अभी ट्रेल मिलेगा, मैं देशवासियों को वादा करता हूं, अगर मुझे पक्का ट्रेल मिल जाएगा, हाँ ये पैसा उसी का उसके पास गया है, तो मैं ये पैसा उसको लौटाऊंगा।
जिस वक्त नरेंद्र मोदी द्वारका में रैली कर रहे थे, उस वक्त अरविंद केजरीवाल अपनी पत्नी सुनीता केजरीवाल के साथ दिल्ली के मालवीय नगर इलाके में रोड शो कर रहे थे। ये इलाका नई दिल्ली लोकसभा सीट के तहत आता है। आम आदमी पार्टी ने यहां से सोमनाथ भारती को उतारा है। मालवीय नगर में रोड शो के दौरान केजरीवाल ने मोदी को जवाब दिया, कहा अब तो उन्हें पक्का यकीन हो गया है कि 4 जून को मोदी जाने वाले हैं, उन्हें हार का डर सता रहा है, इसलिए असली मुद्दों पर बात करने के बजाय मंगलसूत्र की बातें कर रहे हैं।
बहुत ज्यादा नाराज हैं लोग। मैं आपको बताना चाहता हूं, चार जून को मोदी जी की सरकार नहीं बन रही है। चार जून को इनकी सरकार नहीं बन रही और इनको भी पता है, इनको भी पता है, इसलिए आजकल बुरी तरह से बौखलाए हुए हैं, अजीब अजीब बातें कर रहे हैं। ये क्या बोल रहे हैं वो? ये वो वो इस पे बात करें कि मैंने दस साल में इतना काम किया इसलिए मेरे को वोट दो, मैं ये काम करूंगा इसलिए वोट दो। बोले इंडिया गठबंधन वाले आपका मंगलसूत्र छीन लेंगे। क्यों छीन लेंगे भाई? आज अभी अभी मैं सुन रहा था, आज वो कहीं भाषण दे रहे थे, बोले ये इंडिया गठबंधन वाले आपके घर की टूटी छीन के भाग जाएंगे, इंडिया गठबंधन वाले सवेरे सवेरे आपके घर से अखबार लेके भाग जाएंगे। पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं वो। हमें ऐसा प्रधानमंत्री चाहिए, पूरे देश में इस टाइम जनता महंगाई से त्रस्त हो रही है, ऐसा प्रधानमंत्री चाहिए जो पेट्रोल के दाम कम करने के बारे में सोचे, डीजल के दाम कम करने के बारे में सोचे, लोगों के गैस के दाम कम करने के बारे में सोचे, जो महंगाई, दूध सस्ता करे, सब्जियां सस्ती करे, दाल सस्ती करे, लो-, लोगों के लिए रोजगार देने के बारे में सोचे। वो तो सोचते ही नहीं है, बात ही नहीं करते रोजगार की, बात ही नहीं करते महंगाई की। इसको जेल में डालूंगा, इसको जेल में डालूंगा, हेमंत सोरेन को जेल में डालूंगा, ममता बनर्जी को जेल। अरे क्या है यार ये, ऐसे देश चलाएंगे?
इसके बाद केजरीवाल ने यह भी बता दिया कि 4 जून के बाद जब देश में इंडिया अलायंस की सरकार बन जाएगी तो सबसे पहले दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दिलवाएंगे। दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा मिलते ही यहाँ की कानून व्यवस्था को दुरुस्त करेंगे।
चार तारीख को इंडिया गठबंधन की सरकार बनने जा रही है। आम आदमी पार्टी उसमें हिस्सा होगी, आपकी पार्टी भी केंद्र के अंदर सरकार में हिस्सा होगी। और सबसे पहला काम कराएंगे, दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दिलवाएंगे। फिर दिल्ली का एलजी आपका होगा, आपका आदमी दिल्ली का एलजी होगा जो आपके काम नहीं रोकेगा, आपके काम दौड़ दौड़ के करेगा। उसके बाद उसके बाद दिल्ली की कानून व्यवस्था ठीक करेंगे। करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए? कानून व्यवस्था बहुत गड़बड़ाई हुई है। आप थाने जाते हो, पुलिस सुनती है आपकी? चार जून के बाद सुनेगी पुलिस आपकी।
दिल्ली में महिला सुरक्षा इस वक्त एक बड़ा इशू बना हुआ है और चीफ मिनिस्टर के घर में स्वाति मालीवाल के साथ मारपीट का केस काफी चर्चा में है, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने इस मुद्दे पर कुछ नहीं कहा। वो एक हफ्ते से इस इशू पर खामोश हैं। हालांकि आज उन्होंने पीटीआई को एक इंटरव्यू दिया, उसमें भी स्वाति मालीवाल के मुद्दे पर जब उनसे सवाल पूछा गया तो केजरीवाल ने सिर्फ इतना कहा कि दोनों पक्षों की तरफ से कई तरह की बातें कही जा रही हैं, इसलिए इस केस की निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। इसके जवाब में स्वाति मालीवाल ने कहा है कि उन्हें धमकाया जा रहा है, ट्रोल किया जा रहा है, उनका कैरेक्टर असैसिनेशन किया जा रहा है। मुख्यमंत्री आरोपी के साथ घूम रहे थे, उसे अपने घर में बुला रहे थे और अब कह रहे हैं कि निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। इससे बड़ी विडंबना और क्या हो सकती है। एक बात तो तय है कि स्वाति मालीवाल के साथ मारपीट का मुद्दा केजरीवाल को भारी पड़ सकता है। कानूनी मुश्किल तो होगी ही, सियासी नुकसान भी हो सकता है। जहां तक केजरीवाल के इल्जाम का सवाल है कि मोदी कैंपेन में इमोशनल इशू उठा रहे हैं, तो केजरीवाल भी आजकल अपनी वाइफ सुनीता केजरीवाल को साथ लेकर रोड शो कर रहे हैं, उनसे भाषण दिलवा रहे हैं, जिसमें वो कह रही हैं कि अगर मोदी को वोट दिया तो केजरीवाल को फिर जेल जाना पड़ेगा। ये इमोशनल अपील नहीं तो और क्या है। केजरीवाल कह रहे हैं कि मोदी मंगलसूत्र और मुसलमान की बात कर रहे हैं और केजरीवाल टूटी और अखबार की बात कर रहे हैं, जिसका जिक्र मोदी ने कभी नहीं किया। टूटी का जिक्र तो अखिलेश यादव के केस में होता था। इंडिया अलायंस के नेता कह रहे हैं कि मोदी आया तो तानाशाही आ जाएगी, संविधान खत्म कर देंगे, दलितों, पिछड़ों और आदिवासियों का आरक्षण खत्म हो जाएगा। ये सब एक ही तरह की बातें हैं। असल में बात यह है कि दिल्ली में 2013 से केजरीवाल की सरकार है। इस दौरान लोकसभा के दो चुनाव हो चुके हैं और दिल्ली की सातों की सातों सीटें bjp ने जीती। इस बार एक अंतर है, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी का गठबंधन है, दोनों मिलकर लड़ रहे हैं। लेकिन इस बार भी bjp के लिए हालात मुश्किल नहीं दिखते, क्योंकि अरविंद केजरीवाल के खिलाफ करप्शन का सवाल है। वो करप्शन के खिलाफ आंदोलन करके पावर में आए थे और आज कई सारे मामले उनके खिलाफ हैं। शराब घोटाले के केस में केजरीवाल 21 दिन की जमानत पर हैं। इसके अलावा केजरीवाल ने उसी कांग्रेस से हाथ मिला लिया जिसके नेताओं को करप्शन के चार्जेस में जेल भेजने की कसम खाकर वो सत्ता में पहुंचे थे। और मोदी ने आज इसी बात का जिक्र किया। इसलिए केजरीवाल भी जानते हैं कि इस बार वो कमजोर विकेट पर हैं। यूपी में भी माहौल गर्म है। आज यूपी में मोदी की और योगी की पांच पब्लिक मीटिंग्स हुई। बस्ती और श्रावस्ती की रैली में मोदी ने कहा, यूपी के दो शहजादे परेशान हैं।
इंडिया अलायंस के नेता पाँच चरणों के बाद बौखलाए हुए हैं। मोदी ने कहा अपनी हार तय देखकर इंडिया अलायंस के नेता रोज जीत हार के नए नए फिगर्स बता रहे हैं, अलग अलग भविष्यवाणियाँ कर रहे हैं, लेकिन वो कुछ भी कर लें, कुछ भी कह लें, जनता फैसला कर चुकी है। मोदी सरकार का तीसरी बार आना निश्चित है। इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने rahul gandhi और अखिलेश यादव पर डायरेक्ट अटैक किया। मोदी ने कहा कि सपा और कांग्रेस के शहजादे अफवाह उड़ा रहे हैं कि यूपी में उनासी सीटें जीतने जा रहे हैं। अभी तो वो दिन में सपने देख रहे हैं, जब रिजल्ट आएगा तो ईवीएम पर सवाल उठाएँगे।
पांच चरण के चुनाव हो चुके हैं। इन पांच चरणों ने ही देश में तीसरी बार मोदी सरकार पक्की कर दी है। और इसके लिए आपको इधर-उधर देखने की जरूरत नहीं है। आप इंडी अलायंस वालों के बयान देख लीजिए, हर कोई अलग-अलग आंकड़ा बताता है और उनके पुराने आंकड़े और उनके पुराने परिणाम देख लीजिए तो आपको पक्का भरोसा हो जाएगा कि पूरा इंडी अलायंस ऐसा निराशा की गर्त में डूबा है, ऐसा निराशा की गर्त में डूबा है कि अब उनको ये भी याद नहीं रहता है कि वो दो दिन पहले क्या बोले थे, आज क्या बोल रहे हैं। ये हाल है इनका। मैं सपा कांग्रेस के दोनों शहजादों की फ्लॉप फिल्म की बार-बार रिलीज से हैरान हूँ। ये दोनों शहजादे अब मिलकर अफवाह उड़ा रहे हैं। ये कहते हैं यूपी की 79 सीट जीत जाएँगे। मैं पहले सुना करता था कि लोग दिन में सपने देखते हैं, मुझे अब पता चला दिन में सपना देखने का मतलब क्या होता है। 4 जून को यूपी की जनता इनको नींद से जगाने वाली है और तब ये ठिकरा ईवीएम पर फोड़ेंगे।
बस्ती के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी श्रावस्ती पहुंचे। 2019 में श्रावस्ती से बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट राम शिरोमणि वर्मा ने चुनाव जीता था, लेकिन दो महीने पहले मायावती ने उन्हें पार्टी से निकाल दिया, जिसके बाद वो इंडिया अलायंस के कैंडिडेट के तौर पर चुनाव लड़ रहे हैं और उनका मुकाबला bjp के साकेत मिश्रा से है। साकेत मिश्रा प्रधानमंत्री मोदी के फॉर्मर प्रिंसिपल सेक्रेटरी और राम मंदिर निर्माण में जुटे नृपेंद्र मिश्रा के बेटे हैं। मोदी ने आज श्रावस्ती में साकेत मिश्रा के सपोर्ट में रैली की और यहां भी कांग्रेस और समाजवादी पार्टी अलायंस पर जमकर हमला बोला। उन्होंने rahul gandhi और अखिलेश की जोड़ी पर कमेंट किए। मोदी ने कहा, दो शहजादे दावा कर रहे हैं कि अगर सरकार में आए तो मोदी के सारे कामों को पलट देंगे। नरेंद्र मोदी ने कहा, ये राम मंदिर पर ताला लगवा देंगे, जिन चार करोड़ लोग गरीब लोगों को घर मिला उनके घर छीनकर अपने वोट बैंक को दे देंगे, जिन्हें मुफ्त राशन मिलता है उनका राशन बंद कर देंगे, जिन्हें उज्ज्वला योजना में मुफ्त सिलेंडर मिले वो सिलेंडर छीन लेंगे। मोदी ने कहा कि दोनों शहजादों के पास न कोई विजन है न कोई आइडिया है, उनका एक ही एजेंडा है, मोदी के काम को पलटना। लेकिन कितने कामों को पलटोगे वो भी गिना दो।
पूरा चुनाव खत्म होने को आपने एक भी नई बात इन लोगों के मुंह से सुनी क्या? दोनों शाहजादों ने एक बार भी भरोसेमंद बात नहीं कही। मैं समझ नहीं पा रहा हूं, आखिर ये वोट मांग क्यों रहे हैं भाई? ये कहते हैं मोदी ने जो काम किया है हम उसको पलटने के लिए आएंगे, और यही इनका एजेंडा है, मोदी के कामों को पलटना। मोदी ने चार करोड़ गरीबों को पक्के घर दिए। इन चार करोड़ घरों की जो चाबी है वो उससे ले लेंगे, मकान छीन लेंगे और उनकी वोट बैंक को मकान दे देंगे। अरे क्या क्या पलटोगे, क्या क्या बदलोगे? इनके नेता कह रहे हैं कांग्रेस आई तो सीएए को रद्द कर देंगे, कहते हैं कांग्रेस आई तो कश्मीर में 370 फिर से लगाएंगे। इसका मतलब क्या होगा? जो आतंकवादी आज जेल में है उन्हें कांग्रेसी पीएम के घर में बुलाकर बिरयानी खिलाएंगे। आप कल्पना करिए, इन लोगों के इरादे देश को कितने तबाह कर देंगे।
इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने बताया कि आजमगढ़ में अखिलेश यादव की रैलियों में भगदड़ क्यों मच रही है। पिछले दो तीन दिन में अखिलेश की रैलियों में हंगामा हुआ, तोड़फोड़ हुई। कल आजमगढ़ की रैली में भी ऐसा ही हुआ। हालात पर काबू पाने के लिए पुलिस को लाठीचार्ज तक करना पड़ा था। इस पर आज मोदी ने कहा, उन्हें पता चला है कि भीड़ पैसे देकर वायदा करके बुलाई गई थी, लेकिन जब पैसे नहीं मिले तो भीड़ अपना पेमेंट लेने के लिए मंच की तरफ दौड़ी और हंगामा हो गया।
कल मैंने कुछ वीडियो देखे जिसमें लोग भाग भाग करके मंच पे चढ़ जाते थे। तो मैंने पूछा, भाई ये हुड़दंग क्या चल रहा है? तो उन्होंने बताया कि सपा कांग्रेस वाले रैली में लोगों को लाने के लिए कॉन्ट्रैक्ट देते हैं, प्रति व्यक्ति पैसे देते हैं, लेकिन इन्होंने पेमेंट किया नहीं, इसलिए लोग गुस्से में भाग करके मंच पर पहुंच गए। अब जिस पार्टी का ये हाल हो वो आपका भला कैसे कर सकते हैं?
अब मैं आपको सुनाता हूं कि अखिलेश यादव ने आज आजमगढ़ में मोदी के बारे में क्या कहा। अखिलेश ने आजमगढ़ में दो पब्लिक मीटिंग्स की। यहां अखिलेश ने कहा कि पिछली बार तो आजमगढ़ के लोगों से गलती हो गई थी, लेकिन इस बार यहां bjp के दाल नहीं गलेगी। इसके बाद अखिलेश यादव ने कहा, दिल्ली वाले उनको और rahul gandhi को यूपी के शहजादे बता रहे हैं, लेकिन इस बार ये शहजादे bjp को शह देंगे और जनता bjp को मात देगी। अखिलेश यादव ने कहा कि 4 जून को जब नतीजे आएंगे तो 12 बजे एक फिल्म चलेगी, एक थी bjp.
ये लोग जो कहते हैं शहजादे शहजादे, सुन रहे होंगे आप लोग कई बार कांग्रेस पार्टी और हम लोगों को मिलकर के कह रहे हैं शहजादे।
इस बार देखना दोनों मिलकर के जो शहजादे ऐसी शह देंगे और जनता ऐसी मात देगी कि इनका पता नहीं लगेगा। अभी तक तो हम ये कहते थे कि समाजवादी पार्टी और इंडिया गठबंधन एक सीट छोड़ करके सब सीटें जीतेगी, लेकिन अब जैसा पता लग रहा है कि हो सकता है जिस तरह से जनता का मूड है इस बार 80 की 80 सीटें भारतीय जनता पार्टी हार जाए। हम और आप लोग टीवी अखबार में कभी-कभी सुनते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, लेकिन इस बार तो पॉलिटिकल क्लाइमेट चेंज पूरी तरीके से बदल गया है। 4 जून को जब 12 बजे के लगभग वोट गिनती आगे बढ़ रही होगी, उस समय देश में एक पिक्चर रिलीज होगी, उसका नाम होगा एक थी भारतीय जनता पार्टी।
अखिलेश यादव अपना सारा जोर सिर्फ जीत का दावा करने में लगाते हैं, लेकिन नोट करने वाली बात है कि आजमगढ़ को तो समाजवादी पार्टी अपना गढ़ मानती है। यहां से अखिलेश यादव के भाई धर्मेंद्र यादव चुनाव लड़ रहे हैं। इसके बावजूद अखिलेश यादव दो दिन से आजमगढ़ में जमे हुए हैं। डिंपल यादव भी आजमगढ़ में थी। दोनों ने दो दिन में पांच जगह रैलियां की। इसीलिए योगी आदित्यनाथ अपनी सभाओं में कह रहे हैं कि अखिलेश यादव अपने परिवार की सीटें बचा लें, यही काफी है। आज योगी आदित्यनाथ ने यूपी में बस्ती, जौनपुर, सुल्तानपुर, सिद्धार्थनगर और बलरामपुर में पांच जगह पब्लिक मीटिंग्स की। हर रैली में योगी ने दावा किया कि 4 जून को bjp 400 पार होगी। सुल्तानपुर में अखिलेश राहुल की जोड़ी पर तंज किया। योगी ने कहा कि 50-50 साल के दो लड़के 11 बजे सोकर उठते हैं, फिर उन्हें भाषण रटाया जाता है, तब ये घर से निकलते हैं। योगी ने कहा जो लोग सिर्फ चुनाव के वक्त निकलते हैं और बाकी वक्त घर में सोते रहते हों, उन्हें जनता क्यों चुनेगी।
ये दो लड़कों की जोड़ी जो है ना, ये बड़ी खतरनाक जोड़ी है। उनको कुछ भी पता नहीं होता है, दोनों को घर में रटाना पड़ता है आज क्या बोलना है, क्योंकि एक तो 11 बजे सो के उठेंगे तो उनको पता ही नहीं कि क्या करना है, फिर जल्दी जल्दी कार्यक्रम कहीं लग गए तो फिर उनको तैयार करके भेजना पड़ता है। और 50 साल और 60 साल के हो जाएंगे तब भी ये लड़के ही रहेंगे, जीवन भर उनको लड़का ही रहना है।
भदोही की रैली में योगी आदित्यनाथ ने कहा कि यूपी में अखिलेश यादव सभी सीटें जीतने का दावा कर रहे हैं, लेकिन उनके पास इतने उम्मीदवार भी नहीं थे कि सारी सीटों पर चुनाव लड़ लें, इसलिए भदोही में तो बंगाल की पार्टी का उम्मीदवार ले आए। योगी ने कहा, ये वही ममता बनर्जी हैं जो हिंदुओं से नफरत करती हैं, साधु संतों को देश से भगाने की बात कर रही हैं। योगी ने कहा, पहले समाजवादी पार्टी के राज में जो गुंडे प्रदेश में दंगे करते थे, वही लोग अखिलेश यादव के रैलियों में आजकल हंगामा कर रहे हैं। योगी ने कहा कि जो अखिलेश यादव अपनी पार्टी के लोगों को भी नहीं संभाल पाते, वो देश को और प्रदेश को क्या संभालेंगे।
टीएमसी का तो नाम आपने पहली बार सुना होगा। टीएमसी के लोग क्या बोलते हैं? कहते हैं ये साधु संतों को मार के भगा देना चाहिए। क्या आप इसको स्वीकार करेंगे क्या? अरे कहां से सब ये मारीच और सुबाहु आ गए हैं जो विश्वामित्र की यज्ञ साधना को विध्वंस करना चाहते हैं। समाजवादी पार्टी की स्थिति देखो, आपने कल देखा होगा समाजवादी पार्टी का नजारा, आपने देखा होगा उनकी उदंडता को और अनुशासनहीनता को। यानी उनका जो नारा है, कल का नजारा भी वो था उसी प्रकार का था, जैसा नारा वैसा नजारा। सपा का है एक ही नारा, जो खाली प्लॉट देखो वह है हमारा, यही बोलते थे ना ये लोग। जिस किसी का होता था कब्जा कर लेते थे। अब तो, अब तो ये समाजवादी पार्टी चुनाव लड़ने लायक नहीं। कल देख रहे होंगे कैसे धीमा कुश्ती हो रही थी इन लोगों में मंच पर आपस में ही। अरे जो पार्टी अपने नेता का सम्मान नहीं कर सकती है, जो पार्टी अपने बड़ों का, छोटे बड़ों का ख्याल न रख सकती हो, लिहाज न रखती हो, वह सभ्य समाज के हिस्से तो नहीं है, लेकिन क्या उनको सत्ता में आने का अधिकार होना चाहिए क्या? और जो कारनामे यहां पर समाजवादी पार्टी के थे, वही कारनामे वेस्ट बंगाल में टीएमसी के हैं। उसी का परिवर्तित रूप है। अंतर कुछ केवल नाम का अंतर है, कारनामे दोनों का एक जैसे हैं, एक ही जैसे हैं। और इसीलिए तो इन सबके डीएनए कांग्रेस से मिलता जुलता है।
असदुद्दीन ओवैसी भी आज उत्तर प्रदेश में हैं। ओवैसी की पार्टी ने इस बार पल्लवी पटेल के साथ मिलकर उत्तर प्रदेश में पीडीएम अलायंस बनाया है। स्वामी प्रसाद मौर्य भी उनके अलायंस में हैं। आज ओवैसी ने प्रतापगढ़ में पल्लवी पटेल की पार्टी के उम्मीदवार ऋषि पटेल के लिए रैली की।
यहां ओवैसी ने bjp के साथ साथ अखिलेश यादव पर भी मुसलमानों के साथ भेदभाव का इल्जाम लगाया। ओवैसी ने कहा कि मोदी का सबका साथ सबका विकास का नारा झूठा है। हकीकत यह कि मुसलमानों को गाली दे बगैर मोदी और योगी का काम नहीं चलता। ओवैसी ने कहा अखिलेश भी कम नहीं है, मुसलमानों से वोट मांगते हैं, लेकिन जब मुसलमानों पर जुल्म होता है तो खामोश हो जाते हैं। इसलिए इस बार मुसलमानों को अखिलेश के चक्कर में नहीं फंसना चाहिए।
इस देश के प्रधानमंत्री narendra modi बने हैं, उन्होंने एक मंसूबाबंद तरीके से भारत की सियासत और राजनीति से मुसलमानों को गायब करके रख दिया। आज आप bjp के एडवर्टाइजमेंट उठाकर देख लीजिए, वहां पर लफ्ज़ मुसलमान तो छोड़िए, लफ्ज़ अकलियत भी आपको नजर नहीं आता। भारत के वजीर आजम हैं और कहते हैं कि मुस्लिम बहनें बच्चे पैदा करते हैं। भारत के वजीर आजम हैं और कहते हैं कि हमारे हिंदू बहनों के गले से मंगलसूत्र निकालकर मुसलमानों को दिया जाएगा। भारत के वजीर आजम हैं और सत्रह करोड़ अवाम के ताल्लुक से वजीर आजम कहते हैं कि हम घुसपैठी हैं। प्रधानमंत्री को पहले भी कह चुके और आज भी कह रहे कि हम किसी के गले से उतरा हुआ मंगलसूत्र लेने वाले नहीं हैं। हम उस मंगलसूत्र को बचाने वालों का नाम मुसलमान। और फिर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बोलते हैं कि फलां की आत्मा आ गई। हम जानना चाहते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री से कि 500 साल हो गया उस शख्स को मरकर, उसकी आत्मा आपको कैसे मालूम यहां पर आ गई? तो मालूम हुआ कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को जिंदों की फिक्र नहीं है, आत्माओं की फिक्र। अगर आप समाजवादी पार्टी को वोट देंगे तो आप सिर्फ उनके यादव परिवार को मजबूत कर रहे हैं। बताइए, आज आप, आप देखते हैं कि यही इलाहाबाद में एक शख्स जिसको कोर्ट ने सजा दे दी गई थी, जिसके हाथों में हथकड़ियां थीं, पुलिस की मौजूदगी में उसको हत्या कर दी गई, कोई नाम लेने तैयार नहीं था। मैंने खुलकर कहा कि अतीक अहमद का कत्ल है ये और कातिल कर कत्ल करने वालों पर एक्शन लेना चाहिए। फिर आप देखते हैं कि जेल में मुख्तार अंसारी, उनका परिवार कह रहा है कि उनको स्लो पॉइजन दे दिया गया। जब नाम लेने के लिए तैयार नहीं है तो वोट के हकदार कैसे बन सकते हैं आपके, बताइए आप। जब बुलडोजर से घर तोड़े जा रहे थे तो क्या अखिलेश यादव आज आपके दरमियान में आकर खड़े थे?
यूपी में ओवैसी bjp के नहीं अखिलेश की टेंशन बढ़ा रहे हैं। अखिलेश यादव ने इस बार एंटी bjp वोटों का बंटवारा रोकने में पूरी ताकत लगाई है। उन्हें यकीन है कि एक मुश्त मुस्लिम वोट उन्हें मिलेगा, लेकिन ओवैसी जितना बोलेंगे अखिलेश का खेल उतना ही खराब होगा।
अखिलेश की दूसरी प्रॉब्लम यह है कि अब उनके जीत के दावों पर कोई यकीन नहीं करता। पिछले चार elections में वो इसी तरह क्लीन स्वीप के दावे करते रहे और हर बार गलत साबित हुए। वो बार बार कहते रहे कि योगी जा रहे हैं, अखिलेश आ रहे हैं और हुआ उल्टा। तीसरी प्रॉब्लम यह है कि अखिलेश को यूपी में लड़ाई अकेले लड़नी है। नाम के लिए तो उनका कांग्रेस के साथ अलायंस है, पर ऐसा लगता है कि कांग्रेस को रायबरेली छोड़कर किसी और सीट में इंटरेस्ट नहीं है और ना ही यूपी में कांग्रेस का कोई संगठन है, न कोई वोट सपोर्ट है। दूसरी तरफ मोदी और योगी हैं, दोनों की जबरदस्त वोट अपील है, काम का ट्रैक रिकॉर्ड है और सबसे बड़ी बात उनके साथ एक मजबूत संगठन भी है। आज हिंदू मुसलमान की सियासत बंगाल में भी हुई और इसकी शुरुआत हुई हाई कोर्ट के फैसले से। असल में आज कलकत्ता हाई कोर्ट से ममता बनर्जी की सरकार को बड़ा झटका लगा। हाई कोर्ट ने पश्चिम बंगाल में 2010 के बाद दिए गए सारे ओबीसी सर्टिफिकेट्स रद्द कर दिए। कोर्ट ने कहा जिन लोगों के पास 2010 के पहले के बने ओबीसी सर्टिफिकेट्स हैं वो वैलिड रहेंगे। 2010 के बाद के सर्टिफिकेट पर जिनको नौकरी मिल गई है या जिनकी भर्ती का प्रोसेस चल रहा है उन्हें भी इस फैसले से छूट दे दी गई है। पश्चिम बंगाल के बैकवर्ड क्लास कमीशन एक्ट के मुताबिक ओबीसी की जो भी नई लिस्ट बनती है उस पर फाइनल मोहर विधानसभा से लगती है। लेकिन जस्टिस तपब्रत चक्रवर्ती और राजशेखर मैथा की बेंच ने कहा सरकार ने ओबीसी सर्टिफिकेट बांटने में तय प्रक्रिया का पालन नहीं किया, इसलिए अब बैकवर्ड कमीशन बंगाल में ओबीसी की नई लिस्ट बनाकर राज्य सरकार को भेजेगा। असल में 2010 में उस वक्त की लेफ्ट फ्रंट सरकार ने अदर बैकवर्ड नाम की एक नई कैटेगरी बनाई थी और इसे ओबीसी ए का नाम दिया गया था। 2011 में सत्ता में आने के बाद ममता बनर्जी ने भी इसी कैटेगरी को जारी रखा था, जिसके बाद 2012 में बंगाल सरकार के फैसले के खिलाफ पीआईएल दाखिल की गई। कलकत्ता हाईकोर्ट के फैसले से बंगाल में ओबीसी सर्टिफिकेट पाने वाले कम से कम 5 लाख लोग प्रभावित होंगे। ममता बनर्जी ने कहा कि अदालत ने यह फैसला bjp के इशारे पर सुनाया है, लेकिन वो इस फैसले को नहीं मानेगी। ओबीसी को जैसे पहले आरक्षण मिल रहा था वैसे भी मिलता रहेगा।
আজকেও আমি শুনেছি কোনো একজন জাজকে দিয়ে, যিনি সারাক্ষণ ভদ্রলোক জাজ হিসেবে তাকে আমি সম্মান করি, কাজ নেই কর্ম নেই, কদিন ধরে প্রধানমন্ত্রী বলে বেড়াচ্ছে না মাইনরিটিসরা তপশিলীদের রিজার্ভেশন কেড়ে নেবে, এটা কখনো হতে পারে? তাহলে সংবিধান ছেড়ে ভেঙে দিতে হয়। তাহলে কি narendra modi চাইছেন দেশটাকে বিক্রি করে দিতে না সংবিধানকে বিক্রি করে দিতে? সংখ্যালঘুরা কখনো তপশিলীদের সংরক্ষিত আসনে হাত দেবে না, আদিবাসীদের হাত দেবে না, এটা দিতে পারে না, দেবে না, দিতে পারে না।
কিন্তু বদমাইশ লোকেরা কাজ করায় এজেন্সিকে দিয়ে, কাউকে দিয়ে একটা অর্ডার করিয়েছে, যদিও তার রায় আমি মানি না। যেমন ছাব্বিশ হাজার টিচারকে যখন বাতিল করেছিল bjp, আমি বলেছিলাম ওদের রায় আমরা মানি না। তেমনি বলছি আজকে যে রায় দিয়েছে, যেই দিয়ে থাকুন, নাম বলবো না, জাজমেন্ট নিয়ে বলা যায় bjp র রায় এটা আমরা মানবো না। ওবিসি রিজার্ভেশন চলছে, চলবে।
ममता बनर्जी ने सिर्फ ओबीसी की बात की, बैकवर्ड की बात की, लेकिन असली बात गोल कर गई। लेकिन amit shah ने खुलकर पूरा मामला सामने रख दिया। amit shah ने कहा कि असल में ममता बनर्जी ने मुसलमानों की 118 जातियों को ओबीसी में शामिल करके आरक्षण देना शुरू किया था। ममता वोट के चक्कर में दलित, आदिवासियों और पिछड़ों का हक मारकर मुसलमानों का रिजर्वेशन दे रही थी। amit shah ने कहा कि अब ममता लोगों को गुमराह करने के लिए कह रही हैं कि वो कोर्ट का आदेश नहीं मानेंगी, लेकिन केंद्र सरकार ये सुनिश्चित करेगी कि आरक्षण उन्हीं को मिले जो वाकई में इसके हकदार हैं।
ये मामला मूलतः वहां से हुआ है कि 118 मुस्लिम जातियों को बिना किसी प्रोसेस, पिछड़ेपन के सर्वे वगैरह के बगैर ममता बनर्जी ने ओबीसी का रिजर्वेशन दे दिया। कोई कोर्ट में गया, कोर्ट ने इसका संज्ञान लिया और 2010 से 24 के बीच में जितने सर्टिफिकेट इश्यू हुए हैं इसको अभी स्थगन आदेश देने का काम हाई कोर्ट ने किया है। ममता बनर्जी पिछड़े वर्ग के रिजर्वेशन के ऊपर अपने वोट बैंक के लिए डाका डालकर वो रिजर्वेशन मुस्लिम जातियों को देना चाहती है। मैं हाईकोर्ट के फैसले का स्वागत करता हूं। ममता जी ने कहा हम हाईकोर्ट के फैसले को नहीं मानते। मैं बंगाल की जनता को पूछना चाहता हूं, कोई ऐसी मुख्यमंत्री हो सकती है, संवैधानिक पद पर बैठी हुई कोई व्यक्ति ऐसी हो सकती है जो कहेगी कि हम कोर्ट के आदेश को नहीं मानते हैं? किस प्रकार की मानसिकता से बंगाल का लोकतंत्र गुजर रहा है? मैं इसकी घोर निंदा करता हूं और हमें निश्चित सुनिश्चित करेंगे कि हाईकोर्ट के फैसले का अमल हो और जिनका अधिकार है, जो पिछड़े लोग हैं, पिछड़ा वर्ग के लोग हैं, उनको अपना अधिकार मिले।
कलकत्ता हाईकोर्ट के आदेश पर आज मोदी भी बोले। मोदी ने कहा कि ममता बनर्जी ने तुष्टीकरण की सारी हदें पार कर दी थी। अब कलकत्ता हाईकोर्ट के ऑर्डर से ममता सरकार को करारा तमाचा लगा है। मोदी ने कहा कि ममता, कांग्रेस और सारे विपक्षी दलों ने मुस्लिम तुष्टीकरण करने की होड़ लगा रखी है।
आज ही कोलकाता हाईकोर्ट ने इस इंडी अलायंस को एक बहुत बड़ा तमाचा मारा है। कोर्ट ने 2010 के बाद से जारी सारे ओबीसी सर्टिफिकेट कैंसिल कर दिया है। क्यों? ये इसलिए किया गया क्योंकि पश्चिम बंगाल की सरकार ने मुसलमानों का वोट बैंक के लिए अनाप शनाप मुसलमानों को ओबीसी बनाने के सर्टिफिकेट दे दिए थे। ये वोट बैंक की राजनीति, ये तुष्टिकरण की राजनीति, ये तुष्टिकरण की सनक हर हर पार कर रही है। आज कोर्ट ने तमाचा मारा है।
मोदी ने ममता बनर्जी पर मुस्लिम अपीजमेंट का इल्जाम लगाया और फिर ममता बनर्जी ने यह भी कहा कि वो कोर्ट के फैसले को नहीं मानेगी। ममता का यह बयान भी अपीजमेंट पॉलिसी का हिस्सा है। अब अगर bjp इल्जाम लगाती है कि ममता दलितों, पिछड़ों का हक काट कर मुसलमानों को देना चाहती है तो इसमें क्या गलत है? लेकिन ममता ये बात बार बार कहेंगी क्योंकि उनकी मजबूरी है। ममता चुनाव के वक्त मुस्लिम वोट बैंक को किसी भी कीमत पर नाराज करना अफोर्ड नहीं कर सकती, क्योंकि अपनी जीत के लिए ममता बनर्जी मुस्लिम वोट बैंक पर डिपेंडेंट है। इसीलिए उन्हें कई समझौते करने पड़ते हैं, जिसकी वजह से बंगाल में रहने वाले हिंदू समाज के लोग नाराज हो जाते हैं। और हाई कोर्ट के फैसले को न मानना इसी तरह का एक फैसला है। और amit shah बंगाल में ममता की इन्हीं कमियों का फायदा उठा रहे हैं और अपने कैंपेन में ममता को मुल्ला, मदरसा और माफिया की राजनीति करने वाला करार दे रहे हैं। अब बात कांग्रेस की। rahul gandhi ने आज हरियाणा में कैंपेन किया। उन्होंने महेंद्रगढ़ और सोनीपत में लोगों को संबोधित किया और शाम को चंडीगढ़ में संविधान सम्मेलन में भी शामिल हुए। rahul gandhi ने हरियाणा में किसानों और जवानों के मुद्दों को जोर शोर से उठाया। राहुल ने कहा कि 4 जून को इंडिया अलायंस की सरकार बनने के बाद किसानों का सारा कर्जा माफ कर देंगे। 4 जुलाई से महिलाओं के अकाउंट में खटाखट पैसा पहुंचने लगेगा और अग्निवीर योजना को खत्म कर दिया जाएगा।
narendra modi जी ने पहली बार हिंदुस्तान के जवानों को मजदूर में बदल दिया है, मजदूर में बदल दिया है। कहते हैं कि दो तरीके के शहीद होंगे, एक नॉर्मल जवान या अफसर उसके परिवार को पेंशन मिलेगी, शहीद का दर्जा मिलेगा, सारी की सारी सुविधाएं मिलेंगी। और दूसरा, गरीब घर का बेटा जिसको अग्निवीर नाम दिया है, इस अग्निवीर को ना शहीद का दर्जा मिलेगा, ना पेंशन मिलेगी, ना कोई सुविधा मिलेगी, ना कैंटीन मिलेगी। ये योजना narendra modi की योजना है, ये सेना की योजना नहीं है। सेना इसे नहीं चाहती है, ये पीएमओ से योजना बनाई गई है। इंडिया की सरकार आएगी, अग्निवीर योजना को उठाकर हम कूड़ेदान में फेंक देंगे।
rahul gandhi उन्हीं इलाकों में कैंपेन कर रहे हैं जहां कांग्रेस का कुछ सपोर्ट बेस है। क्योंकि हरियाणा में किसानों और जवानों की संख्या अच्छी खासी है, इसलिए rahul gandhi ने इन दोनों की बात की। लेकिन हरियाणा में rahul gandhi ने जातिगत जनगणना की बात नहीं की जो अपनी हर रैली में कहते हैं। एक्सरे की बात भी नहीं की जो हमेशा कहते हैं। कांग्रेस के नेताओं को लगता है कि हरियाणा में bjp के खिलाफ गुस्सा है, किसान आंदोलन का भी थोड़ा बहुत असर हो सकता है, जाटों का सपोर्ट कांग्रेस को मिल सकता है। लेकिन हरियाणा में कांग्रेस की सबसे बड़ी मुसीबत यह है कि यहाँ अलग-अलग कैंप्स हैं, गुटबाजी है, कांग्रेस के नेता आपस में लड़ रहे हैं और इसका नुकसान कांग्रेस को हो सकता है। पुणे में अपनी हाई एंड कार से कुचलकर दो लोगों की जान लेने वाले नाबालिग आरोपी को आज 5 जून तक के लिए जुवेनाइल होम भेज दिया गया। एडल्ट की तरह ट्रीट किया जाए या नहीं, इस पर आज फैसला नहीं हो सका। हालांकि नाबालिग आरोपी को चिल्ड्रन रिमांड होम भेजा गया है और वो 5 जून तक ऑब्जर्वेशन में रहेगा, यानी उसे बालिग माना जाए या न माना जाए इस पर फैसला 5 जून के बाद होगा। कोर्ट ने इस नाबालिग आरोपी को चिल्ड्रन रिमांड होम में भेजा और उसके पिता को, पुणे के बड़े बिल्डर हैं विशाल अग्रवाल, उन्हें 24 मई तक यानी परसों तक के लिए पुलिस कस्टडी में भेज दिया। आज जब विशाल अग्रवाल को पुलिस वैन में कोर्ट लाया जा रहा था तो कुछ लोगों ने आ, उनके ऊपर स्याही फेंकने की कोशिश की। ये लोग खुद को वंदे मातरम संगठन का मेंबर बता रहे थे। विशाल अग्रवाल के साथ जितेश मोवानी और जयेश बोनकर नाम के दो आरोपियों को भी पुलिस कस्टडी में भेजा गया है। ये दोनों उस बार के कर्मचारी हैं जहां हादसे से पहले इस नाबालिग आरोपी ने शराब पी थी। मुख्य आरोपी की उम्र अभी 17 साल और 8 महीने है। वैसे आज नाबालिग आरोपी पर मोटर व्हीकल एक्ट की धारा 185 भी लगाई गई। ये दफा तब लगाई जाती है जब हादसे के लिए जिम्मेदार शख्स ने लिमिट से ज्यादा शराब पी हो। जब इस आरोपी का शुरुआती अल्कोहल टेस्ट हुआ था तब रिपोर्ट नेगेटिव आई थी, लेकिन बाद में बार की सीसीटीवी फुटेज सामने आई जिसमें वो शराब पीते हुए दिखाई दिया।
हालांकि इस मुद्दे पर राजनीति शुरू हो गई है। rahul gandhi जगह-जगह इस इशू को उठा रहे हैं। कल उन्होंने इसे लेकर एक वीडियो जारी किया था। आज हरियाणा के कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि इस देश में दो कानून हैं, एक अमीर के लिए, गरीब के लिए।
Uber driver, truck driver, bus driver गलती से अगर एक्सीडेंट कर देते हैं, किसी को मार देते हैं, एकदम उनको पकड़ के 10 साल की जेल हो जाती है, चाबी फेंक देते हैं। पुणे में 17 साल का बच्चा शराब पी के पोर्श गाड़ी चलाता है, दो लोगों को मार देता है और उससे कहा जाता है कि आप ऐसे लिखिए, ऐसे लिखिए। अच्छा भाई, अगर, अगर वो ऐसे लिखेगा तो ट्रक ड्राइवर से भी ऐसे लिखाओ, बस ड्राइवर से भी ऐसे लिखाओ, टेम्पो ड्राइवर से भी ऐसे लिखाओ।
rahul gandhi के इस बयान पर महाराष्ट्र के deputy chief minister Devendra Fadnavis ने सख्त ऐतराज जताया। फडणवीस ने कहा, इस मामले में पुलिस एक्शन ले रही है, आरोपी के पिता को अरेस्ट कर लिया गया है, इसलिए राहुल को हर मामले में राजनीति करने से बचना चाहिए।
श्रीमान rahul gandhi, इन्होंने जिस प्रकार का वक्तव्य किया है, वीडियो रिलीज किया है, मैं ऐसा मानता हूं कि इस घटना का राजनीतिकरण करने की ये बहुत ही ओछी कोशिश है, क्योंकि पुणे की घटना में पुलिस ने तुरंत कार्रवाई की, जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड ने उसके ऊपर जो निर्णय दिया उसके ऊपर हमने भी आश्चर्य व्यक्त किया है, लेकिन पुलिस उस पर रुकी नहीं। पुलिस ने वापस उस पर अपील दाखिल की और ऊपर के न्यायालय ने उसका कॉग्निजेंस लेकर वापस एक review petition juvenile justice board के सामने चल रही है। जिन्होंने अंडर एज चाइल्ड को शराब दी, ऐसे लोगों को भी अरेस्ट किया गया है। जिस पिता ने गाड़ी दी उसको भी अरेस्ट किया गया है। तो मुझे लगता है कि पुलिस की तरफ से पूरी कार्रवाई हुई, लेकिन हर चीज में वोटों की राजनीति को लाने का जो प्रयास rahul gandhi करते हैं, मुझे लगता है कि ये बहुत गलत है और उन्होंने इस घटना का जो राजनीतिकरण किया है, मैं उसका, उसकी भर्त्सना करता हूं।
वैसे ये इशू सियासत का नहीं है, सिस्टम की गड़बड़ी का है। अगर किसी बच्चे से कोई अपराध गलती से हो जाए तो उसके साथ नरमी बरती जाती है और कानून इसीलिए बना है।
लेकिन कोई पैसे के नशे में, शराब के नशे में मासूम लोगों को गाड़ी से कुचल दे और तर्क ये दिया जाए कि उसकी उम्र 18 साल से 4 महीने कम है, इसलिए उसे एक बच्चे की तरह ट्रीट किया जाए, ये कैसे हो सकता है? और लोगों को गुस्सा इसी बात को लेकर है और गुस्सा बिल्कुल जायज़ है। पहले पुलिस ने यह कहकर छोड़ दिया कि लड़के ने शराब नहीं पी थी और फिर जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड ने उसे निबंध यानी ऐसे लिखने की सज़ा देकर छोड़ दिया। इससे लोगों की नाराजगी बढ़ी। इस मामले में सख्त एक्शन होना चाहिए।